य्वेवरिवन क्या हल चाल सबनियां तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को यूजी समस्टर टू आयर्सी केमस्टी के एक्जाम में आप सभी बच्चों को देखे जो भी इंपॉर्टेंट कोईशन केमस्टी पूछा जाएगा वो सारा का सारा यहाँ पर कभ पूछे जाएंगे वो यहाँ पर कभण कारिंग कोशिज के एक तो आप इस वीडियो को लाश्ट देखिए वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आपको जुरू बताना है तो चली देखते क्या सावल आपसे पूछे गया किताम में इंपॉर्टेंट कोश्चन से आयर्स याद रहे हैं यह कोश्चन बहुत बार पूछता है एक्साम में बिलीव नहीं होगा तो आप लोग कोश्चन पेपर भी प्रिवियस हीर कोश्चन का कौल के रख लीजेगा सौर्ट नॉट्स पूस्था है इसके उपर ठीक है अट्मिक रेडियस का विरियेशन आयोनिजेशन एनरजी का विरियेशन इन्थैलिपी नहीं काएंगी इसका क्या बोलता है इलेक्टर नेगिटिविटी का यह सारे चीजों का पूस्था है ठीक है स्टूडेंट तो आप लोग ये सारे चीज़ें कर लेंगे मैंने अट्मिक रीडियस जब चैप्टर पढ़ाया था उसके अंदर ये चारू रीडियस के बारे में बताया था ठीक है ये चीज़ जरूर देख लिजेगा objective के लिए कि कौन सा रीडियस बढ़ा होता है wonder wall, metallic या covalent ठीक है ये सारे चीज़ें हम देख पा रहे हो variation of atomic radiance in periodic table ये बहुत अच्छे से देख लिजेगा ठीक है ये very very important questions है हम आपको कह रहे हैं कि अगर आप inorganic और physical ये दोनों कर लेते हैं तो बहुत अच्छा score से आप pass हो जाओगे ठीक है फिर बात में आप मत कहिएगा कि मैं मैं आप advice नहीं कि इस तरीके से देखे आइसो electronics ionization enthalpy chip definition इसका successive ये सब नहीं इस सब नहीं देखिएगा तो भी चलेगा इसका ये question कर लिजेगा why ionization enthalpy are always positive ये question जरूर कर लिजेगा ये वाला आपको करने का जूरत नहीं है factors effecting screening effect nuclear charge ये देख लेना है आपको थोड़ा सा electronic configuration का definition याद कर लिजेगा ठीक है और variation variation सब का पढ़ लेना है आपको variation किसी का नहीं छोड़ना है क्योंकि 4 से 5 variations पूचता है ठीक है ये इसका variations का exceptions लिख नहीं भी लिखेगा तो कोई दिक्कत नहीं लिखेगा तो आप जितना अच्छे से deal कीजेगा उतना score कीजेगा ठीक है समझ पा रहे हो ये तो आगे हमारा inorganic का second part second chapter जो complex and double salt पूचता है ये भी question आपके पूचेगा बहुत अच्छे से मैंने define कर दिया हर एक तोर पे EAN rule जो की exam में 100% guarantee है पूचेगा ठीक है आप इसको देख लीजेगा इक इस तरीके से है क्या है बस इतना ही आपको लिखना है बहुत ज़्यदा राम कथा नहीं भर देना है ठीक है देखरेंगे आप लोग यह वाले concept को भी आप लोग लिख दोगे यह सेडविक के through दिया गया था और यह इसको यह बस यहां तक थोड़ा सा define कर दीजेगा हो गया ठीक है सेडविक theory को ही EAN rule कहा जाता effective at victim पर आप यह भी याद कर लोगे सेडविक theory आएगा exam में 100% आएगा क्योंकि semester 4 में भी आया था तो आ सकता है ठीक है आप इसको कर लोगे limitation of sedविक यह दे limitation देख लीजेगा यह सारे उसके बस limitation से यह वाले part देखने का जूरत नहीं है यह वाले यह पूरा part आपको देखने जूरत नहीं यह देख लीजेगा reverse osmosis ठीक है want of factor पढ़ लीजेगा want of factor आएगा osmosis का definition करना है आपको ठीक है want of factor हाँ एक चीज़ा है depression of freezing point students आप से लिख के दे रहे हैं यह चीज़ question आप जरूर करिएगा बिल्कुल करिएगा देखे कैम IRC chemistry team part में group A, group B, group C कोई भी दो group को उठा लीजेगा ना students आपको फेल तो अप नहीं होंगे 50 plus 75 का माँ exam है 50 plus ही लाइगा मेरे बात मान के आप लोग जाएगे कोई भी दो portion को उठा लीजेगा तो ठीक है in fact हम तो इतना कह रहे हैं कि inorganic भी आप बहुत अच्छे से कर लीजेगा तो पास हो जाएगा लेकिन हाँ हम chance लेने के लिए नहीं कहेंगे इसलिए हम physical में कह रहे है physical में ज़्यादा hard नहीं है ठीक है क्योंकि उसमें safe solution और gasy assisted ही है जो कि बहुत easy है बहुत अच्छे से आप लोग कर लेंगे यह सब देख रहे हैं आप लोग यह सब करने का जूरत नहीं है यह सब बिल्कुल भी नहीं है हाँ यह करना आपको depression of freezing point के बाद यह वाला point ठीक है कहां तक तो यहां तक ठीक है सारा चीज़ ध्यान से देखिएगा हाँ ideal solution का definition आपको देख लेना है ideal solution का definition यहां तक ठीक है non ideal का भी देख लेना है यहां तक ठीक है हाँ collaborative property concentration unit के पूछता है यह पूरा देख लेना molality, normality or formality यह पूरा देख लेना how many types of qualitative properties you have to write four types and you have to also write the names of the four types of qualitative properties clear dilute solution क्या होता है जिसको ideal solution बोलते हैं ये देख लिजेगा vapor pressure lowering मतलब roll slow आपको थोड़ा सथ याद करना है ठीक है hair slow कर लिजेगा what is hair slow बस हो गया enough है हम आपसे क्या बोल आपको क्या लगता है कि आप 2-4 question कर हम आपको बोल दें करके चल जाएगा और ये हो जाएगा जी नहीं हम आपसे पहले ही कर रहे हैं आपको अगर अपने आप पे पूरा satisfaction करना है बहुत अच्छे से आपको score करना है last 2 दिल में तो कोई भी 2 parts इन और्गेनिक पूरा और physical chemistry का मुस्किल से 4 question वह भी छोटा छोटा वह भी छोटा छोटा ध्यान से सुनी हम क्या कह रहे है हम आपको इन और्गेनिक पूरा कहने का करने का advice देंगे इन और्गेनिक पूरा और physical का मातर चार question सोचे आप कितना अच्छा score कर सकते है so student आपको analyze करना होगा ठीक है अब बहुत अच्छे से बस इतना ही इधर नहीं वर्णर्स थियोरी आप कर भी सकते है नहीं भी कर सकते है no don't worry ठीक है इतना बड़ा है आप लोग पागल हो जागेगा तो वर्णर्स थियोरी पे उसका statement थोड़ा सा पढ़ लीजेगा बस यहां तक यहां तक और coordination chemistry तक टीक है या फिर यहां से लेके वर्णर्स थियोरी का बस थोड़ा सा एक पॉइंट देख लीजेगा वर्णर्स थियोरी का यहां से लेके बस एक पॉइंट तक याद कर लीजेगा हो गया ठीक है तो यह कुछ questions थे जो आपके एक्जाम में देखिए आ सकते हैं तो आप सभी बच्चे इन questions नो डान कर लीजेगा बाकी से लेबस आपके बास मालूम होगा उससे लेबस से भी देखिए कुछ इंपोर्टर कोसे टिक कर के बाकी यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स नोट निराए जो रोकिएगा ताकि इसी प्रकास सेमस्टर थर्ड के एक्जाम में आपको चारे के सारे एक्जाम में इंपोर्टर को से मिल सकते हैं यह कॉमन कोर्स नहीं मेजर पेवर मिलेगा अर्शी मिलेगा अब आपने सिंद हो सकते चली मिलते नेक्स कुड़े पर तब तक तक जाहीं जाएवारा